Madhya Pradesh का ग्वालियर चंबल संभाग इन दिनों बाढ़ से जूझ रहा है। बुधवार को गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा इन बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करने गए। उसी दौरान वह दतिया जिले के कोटरा गांव पहुंचे, जहां एक परिवार पिछले तीन दिन से भूखा प्यासा बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में फंसा हुआ था। इस दौरान गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इन लोगों के रेस्क्यू करने वाली टीम के साथ खुद मौके पर पहुंचे और उन लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने की कवायद की। इसके बाद वह भी एयरलिफ्ट हुए। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा से खास बातचीत की ACN Bharat की पॉलिटिकल एडिटर Mukta Pathak ने।
ACN Bharat में इस वक्त हमारे साथ Madhya Pradesh के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी हैं। आइए हम इनसे बातचीत करते हैं। सर, आपका ACN Bharat में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मुक्ता जी।
सर, कल जिस तरह के वीडियो आपके वायरल हुए, काफ़ी जाबाज रूप में आप नज़र आए, हालांकि जो पूरी घटनाक्रम था वो बहुत ही मानवीय था। थोड़ा सा बताइए, शेयर कीजिए हमारे दर्श-, दर्शकों से।
नहीं, रूप तो मैं सिर्फ सेवक का ही रखना चाहता हूँ। जाबाजी के लिए मुझे कोई रोज़ थोड़ी जान लगानी है। ये तो परिस्थिति ऐसी बन गई थी, अतिवृष्टि के कारण से मेरे क्षेत्र के लोग फंस गए थे। बेटियां थीं छोटी-छोटी, उनकी माँ थी, बुजुर्ग थे। जब मैं राहत कैंप में गया तब मुझे ये पता चला कि वो तीन दिन से वहाँ भूखे प्यासे हैं। जिस तरह से उनने व्यथा बयां की उससे तो मन द्रवित हो ही गया था। ऐसी परिस्थिति में स्वयं मन ने ऐसा कहा कि अगर इस दिन भी नहीं जाओगे तो फिर काय के लिए आप हो। और ये इतने विश्वास से और अधिकार से कह रहे हैं, तो इनका विश्वास और अधिकार बना रहे, खंडित ना हो। इसलिए घटना स्थल पर गया, वहाँ जाके पता चला कि कोई गांव में जा ही नहीं रहा है, पानी का वेग इतना ती-, तीव्र है और तीव्र का वेग होने के कारण से नावकी नाविक नाव नहीं ले जा रहा है, गांव के लोग राहत नहीं ले जा रहे हैं। तो फिर मैं स्वयं नाव में सवार हो गया। वहाँ जाके फिर इन सबको अलग-अलग छतों पे थे मकानों की इकट्ठा किया। नाव में इसी बीच में राफ्ट में वो आ गया, म-, क्या बोलते हैं उसे, तार उलझ गया। तार उलझ जाने से वो स्टार्ट होने में देर कर रही थी और उसी दरमियान हेलीकॉप्टर आ गया। तो पहले बहन बेटियों को रवाना किया, फिर बुजुर्गों को और जो पुरुष थे उनको किया, सबसे आखिरी में फिर मैं आया वापस।
तो उस समय क्या, चलिए आपने सबको बचा लिया, आपके क्षेत्र के लोग थे, लेकिन जब आप एयरलिफ्ट हो रहे थे वो उस समय क्या थॉट थे?
कोई थोड़ नहीं थे, सब बच गए। इसकी मन की प्रसन्नता थी इस बात की कि हम जिस मिशन में आए थे वो सक्सेस हो गया, सफल हो गया, ये थॉट था मन में।
जी। आप पूरा आपने अपने क्षेत्र के बाढ़ जो इलाका है सबका आपने वहाँ पे जाके आपने देखा है, क्या कहेंगे, किस तरह की स्थिति है, कल कैसी थी और आज किस तरह की स्थिति है?
पानी उतर रहा है धीरे धीरे, शनै शनै उतर रहा है और धीरे धीरे मैं समझता हूँ अब हरसी का लेवल भी बी एस टी बी आर का कम हो गया है तो पार्वती में कम हो गया, पार्वती में कम होने से सिंध में कम हो गया, महुअर भी हमारी अब कम हो गई है और महुअर के कम होने से भी सिंध का लेवल गिरा है, नौन नदी भी कम हो गई है। बस दिक्कत है अफवाहों की, बाँध फूट रहा है, बाँध फूट रहा है, ये जो अफवाहें हैं वो ठीक नहीं है, उस पर कार्रवाई हमें करनी है।
अभी जिस तरह से मुख्यमंत्री जी हैं लगातार बैठकें ले रही हैं, आप लोगों के भी कैबिनेट होने वाला भी वर्चुअल कैबिनेट भी है, काफ़ी सारे वो दिशा निर्देश दे रहे हैं। हाँ, आप लोग किस तरह से अभी, क्योंकि ठीक है अति वर्षा है, बाढ़ है, उसके बाद भी कई सारी चीज़ें हैं, उस पर भी ध्यान देना होगा।
नहीं, बाढ़ के बाद की स्थिति पर तो ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि जो अनाज घरों में है वो सड़ गया है, बदबू फैलेगी, जो घरों में कीचड़ घुस गई है वो दिक्कत देगी। गांव के रास्ते हैं, बिजली के कनेक्शन है, मोबाइल का नेटवर्क है, ये सारी चीज़ें पुनः खड़ा होगा गांव अब, और इसलिए अभी दो चार दिन तो लग जाएगा।
जी, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपने एक मिसाल पेश करी, क्योंकि किसी भी मंत्री को नहीं देखा गया है जो आपका वीडियो वायरल हुआ था, लेकिन उसको लेकर कांग्रेस जो है लगातार जो है उसको उस पर मजाक बना रही है और ट्विटर और अन्य सोशल मीडिया के माध्यम से, आप कैसे देख रहे हैं इस पूरी चीज़ को?
जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। वो जो मजाक बना रहे हैं वो उसको मजाक समझते रहें। जनता उनका हर बार बीस साल से मजाक बना ही रही है, आगे भी ऐसे ही रहे। हमारा, हमने जो किया स्वप्रेरणा से किया, कष्ट देख के किया। उनको अगर इसमें भी मजाक सूझता है तो उनको मुबारक।
कमलनाथ जी भी जा रहे हैं सात तारीख को दौरा करने बाढ़ पीड़ित पूरे इलाके का।
सात तारीख जब पानी उतर जाएगा तब ये ठीक है।
हमसे बातचीत करने का बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे Madhya Pradesh के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी, जो हमारे दर्शकों के साथ शेयर कर रहे थे कि कल जिस तरह का जो वाकया था, जिस तरह से उन्होंने अपने क्षेत्र के जनता जो नौ, जो परिवार के नौ लोग जो फंस गए थे उनको पहले एयरलिफ्ट कराया और ख़ुद जो एयरलिफ्ट हुए वो पूरे वाकया को उन्होंने हमसे शेयर किया।
आओ दीवान भाई, nine four seven nine eight zero three eight two eight two eight. ये कौन का है नंबर?
ACN Bharat से Bhopal से कैमरामैन अमित के साथ Mukta Pathak.
कौन है? एमडी?